दोस्तों सुबे का नाष्टा हमारी डाइट में एक बहुती एहम भूमी का निबाता है और अगर आपके नाष्टे का हिस्सा अंडा है तो इससे बढ़िया कुछ भी नहीं अंडे के सेवन से ना सिर्फ सर्दिया बलकि हर मोसम में फाइदा मिलता है दोस्तों अंडा खाने का सबका अपना फ्लेवर और टेस्ट होता है किसी को अंडे उबाल कर खाने पसंद है तो किसी को इसका ओमलेट बना कर खाना अच्छा लगता है और कोई इसे कड़ी के रूप में भी खाना पसंद करता है दोस्तों अंडा प्रोटीन और अमीनो एसिड का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है आपको बता दें कि अंडे में 9 तरह के अमीनो एसिड होते हैं जो शरीर की जरूरतों को पूरा करते हैं इसमें वाइटमिन A, B, B12, वाइटमिन D और वाइटमिन E की भी बरपूर मातरा होती है इसके इलावा ये फॉलिट, सेलेनियम और केख नीज लवनों का भी एक अच्छा सोर्स है तो आज LifeX में हम आपको बताने जा रहे हैं उबले हुए अंडों के स्वास्ते वर्दक और ओश्यत्य गुनों के बारे में तो चले इसके बारे में जानते हैं हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टे ओवर यूट्यूब चैनल LifeX आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल LifeX पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया आप इसे पहले सब्सक्राइब करें और चैनल पर अविलेबल बैल आइकन को इनेबल जुरूर करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे बहले देख सकें तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं उबले हुए अंडे के गजब के फायदों के बारे में जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे दोस्तों कई लोग अंडे को अपनी डाइट का हिस्सा इसलिए नहीं बनाते क्योंकि उन्हें लगता है कि इसके सेवन से वे लोग मोटे हो सकते हैं अगर आप भी किसी ऐसी गल्थ फैमी का शिकार हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि उबले अंडे के सेवन से कैसे आप अपने मोटापे को घटा सकते हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि उबले अंडों के सेवन से कैसे दुबले बतले लोग भी अपना वजन बढ़ा सकते हैं तो चले दोस्तों जानते हैं उबले हुए अंडों के फाइदों के बारे में सबसे पहले दोस्तों जानते हैं कि मोटापे को घटाने के लिए आपको कैसे करना है उबले अंडों का सेवन इसके लिए दोस्तों आप 4-5 अंडे लीजिए और उन्हें अच्छे से उबाल कर आप इसके पीले भाग जिसे अंडे की जर्थी और इंगलिश में योग भी कहा जाता है उसे निकाल दें और फिर इसके सफेद सुबह नाश्टे में सेवन करें दोस्तों अंडे के पीले भाग में फैट होता है और सफेद भाग में प्रोटीन और हमें वजन कम करने के लिए प्रोटीन की अधिक अवशक्ता होती है इसलिए आपको मोटापा कम करने के लिए सिर्फ सफेद भाग का ही सेवन करना है तो चले दोस्तों अब हम जानते हैं कि जिन लोगों का वजन कम है वो कैसे उबले अंडों का प्रयोग करें जिससे उनका वजन बढ़ जाए दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए आप लोगों को पूरे अंडे का सेवन करना चाहिए यानि सफेद और पीला भाग दोनों खाने ज़रूरी है इसलिए आपको उबले अंडे का सेवन पीले भाग के साथ ही करना है दोस्तों अंडे के पीले भाग में good fat होता है जो शरीर को strong और healthy बनाता है इसके इलावा दोस्तों अंडे का सेवन आपके मांसिक विकास यानि की mental ability के लिए भी ज़रूरी है अंडे में मजूद omega 3 fatty acids और vitamins दिमाग के लिए काफी फायदमन्द होते है इसमें कोलिन पाया जाता है जिसके सेवन से यादाश्ट में बढ़ोतरी होती है जिसके सेवन से स्वर्ण शक्ति तो बढ़ती ही है साथ ही दिमाग की कारेक शमता भी बढ़ जाती है और दिमाग बैतर तरीके से काम करता है इसलिए दोस्तों दिमागी विकास के लिए आप अपनी डाइट में उबले अंडे जरूर शामिल करें दोस्तों हमारे बाल और नाखुन प्रोटीन के बने होते हैं ऐसे में अंडे में मुझूद हाई लेवल प्रोटीन इन्हें मजबूत और खूपसूर्थ बनाए रखने में मदद करते हैं बालों के विकास और उन्हें मुलाइम बनाए रखने के लिए आप अंडे के सेवन के साथ साथ आप अंडे को अपने बालों में भी लगा सकते हैं। आप अंडे को दही या सरसों के तेल में मिला कर भी अपने बालों पर लगा सकते हैं। ऐसा करने से आपके बाल सोफ्ट, और शाइनी हो जाते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि उबले अंडों का सेवन हमें दिल की बिमारियों से भी बचाता है जी हाँ आपने बिल्कुल सई सुना दरसल अंडे के पीले भाग में अनसेचुरेटिड फैट पाय जाता है जो कि हार्ट के रोग्यों के लिए काफी अच्छा होता है ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें मुझूद अनसेचुरेटिड फैट हमारी धमनियों में ब्लड शुगर लेवल और कोलेस्टरोल को कम करता है जिससे दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है इसलिए दोस्तों आप अपनी डाइट में उबले अंडों को इसे लेने से आपको पूरा दिन एनर्जी मिलेगी क्योंकि अंडे के पीले भाग में हल्दी फैट्स होते हैं जो शरीर को उर्जा भी देते हैं जिन लोगों को आँखों का कोई रोग है या जिन बुजूर्गों की आँखों की रोशनी कम हो गई है उन लोगों को हर रोज दो उबले अंडों का सेवन जरूर करना चाहिए अंडे में वाइटमिन A होता है जो हमारी आखों के लिए बहुत अच्छा होता है दोस्तों प्रेगनेंट लेडिस को घरब आवस्ता के दुरान हेल्दी चीजों का सेवन करना चाहिए और अंडे हेल्दी चीजों में से एक इसलिए घर्ब में पल रहे बच्चे के मानसिक और शारीरिक विकास के लिए उबले अंडों का सेवन ज़रूर करें दोस्तों कई लोगों के शरीर में आईरन की कमी हो जाती है जिससे उन्हें सरदर्द, चिरचिड़ापन, बदन दर्द, खून की कमी होने लग जाती है तो यदि आपको ये समस्या है तो ऐसे लोगों को उबले अंडों का सेवन ज़रूर करना चाहिए अंडे में काफी मातरा में आईरन होता है जो शरीर में खून की कमी को दूर करता है और शरीर को ताकत देता है तो दोस्तों इन सभी फाइदों का भरपूर लाब उठाने के लिए आप अपनी डाइट में उबले हुए अंडों को ज़रूर शामिल करें तो दोस्तों ये है हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताए उबले हुए अंडे खाने के गजब के ओशद्ये और स्वास्ते वर्दक फाइदे उमीद है आपको उमारी ये जानकारी पसंद आई होगी दोस्तों आपको उमारी ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको उमारी ये जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेयर हमारे लिए बेहत माइने रखता है और आप लोगों का एक शेयर किसी की जिन्दगी भी संबार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेयरिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ थैंक्स पूर वाचिंग दोस्तों सुबे का नाष्टा हमारी डाइट में एक बहुती एहम भूमिका निबाता है और अगर आपके नाष्टे का हिस्सा अंडा है तो इससे बढ़िया कुछ भी नहीं अंडे के सेवन से ना सिर्फ सर्दिया बलकि हर मोसम में फाइदा मिलता है दोस्तों अंडा खाने का सबका अपना फ्लेवर और टेस्ट होता है किसी को अंडे उबाल कर खाने पसंद है तो किसी को इसका ओमलेट बना कर खाना अच्छा लगता है और कोई इसे कड़ी के रूप में भी खाना पसंद करता है दोस्तों अंडा प्रोटीन और अमीनो एसिड का एक बहुत ही अच्छा सोर्स है आपको बता दें कि अंडे में 9 तरह के अमीनो एसिड होते हैं जो शरीर की जरूरतों को पूरा करते हैं इसमें वाइटमिन A, B, B12, वाइटमिन D और वाइटमिन E की भी बरपूर मातरा होती है इसके इलावा ये फॉलिट, सेलेनियम और केख नीज लवनों का भी एक अच्छा सोर्स है तो आज LifeX में हम आपको बताने जा रहे हैं उबले हुए अंडों के स्वास्ते वर्दक और ओशद्य गुनों के बारे में तो चले इसके बारे में जानते हैं हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टे आवर यूट्यूब चैनल LifeX आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल LifeX पर हार्दिक स्वागत है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृप्या आप इसे पहले सब्सक्राइब करें और चैनल पर अविलेवल बैल आइकन को इनेबल ज़रूर करें ताकि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं उबले हुए अंडे के गजब के फायदों के बारे में जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे दोस्तों कई लोग अंडे को अपनी डाइट का हिस्सा इसलिए नहीं बनाते क्योंकि उन्हें लगता है कि इसके सेवन से वे लोग मोटे हो सकते हैं अगर आप भी किसी ऐसी गल्थ पैमी का शिकार है तो आज हम आपको बताएंगे कि उबले अंडे के सेवन से कैसे आप अपने मोटापे को घटा सकते हैं और साथ ही हम आपको ये भी बताएंगे कि उबले अंडों के सेवन से कैसे दूबले बतले लोग भी अपना वजन बढ़ा सकते हैं तो चले दोस्तों जानते हैं उबले हुए अंडों के फाइदों के बारे में सबसे पहले दोस्तों जानते हैं कि मोटापे को घटाने के लिए आपको कैसे करना है उबले अंडों का सेवन इसके लिए दोस्तों आप 4-5 अंडे लीजिए और उन्हें अच्छे से उबाल कर आप इसके पीले भाग जिसे अंडे की जर्थी और इंगलिश में योग भी कहा जाता है उसे निकाल दें और फिर इसके सफेद सुबह नाश्टे में सेवन करें दोस्तों अंडे के पीले भाग में फैट होता है और सफेद भाग में प्रोटीन और हमें वजन कम करने के लिए प्रोटीन की अधिक आवशक्ता होती है इसलिए आपको मोटापा कम करने के लिए सिर्फ सफेद भाग का ही सेवन करना है तो चले दोस्तों अब हम जानते हैं कि जिन लोगों का वजन कम है वो कैसे उबले अंडों का प्रयोग करें जिससे उनका वजन बढ़ जाए दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए आप लोगों को पूरे अंडे का सेवन करना चाहिए यानि सफेद और पीला भाग दोनों खाने ज़रूरी है इसलिए आपको उबले अंडे का सेवन पीले भाग के साथ ही करना है दोस्तों अंडे के पीले भाग में good fat होता है जो शरीर को strong और healthy बनाता है इसके इलावा दोस्तों अंडे का सेवन आपके मांसिक विकास यानि की mental ability के लिए भी ज़रूरी है अंडे में मजूद omega 3 fatty acids और vitamins दिमाग के लिए काफी फाइदमंद होते हैं इसमें कोलिन पाया जाता है जिसके सेवन से यादाश्ट में बढ़ोतरी होती है जिसके सेवन से स्मर्ण शक्ति तो बढ़ती ही है साथ ही दिमाग की कारेकशमता भी बढ़ जाती है और दिमाग बेतर तरीके से काम करता है इसलिए दोस्तों दिमागी विकास के लिए आप अपनी डाइट में उबले अंडे शुरूर शामिल करें दोस्तों हमारे बाल और नाखुन प्रोटीन के बने होते हैं ऐसे में अंडे में मुझूद हाई लेवल प्रोटीन इन्हें मजबूत और खूबसूर्त बनाए रखने में मदद करते हैं बालों के विकास और उन्हें मुलाइम बनाए रखने के लिए आप अंडे के सेवन के साथ साथ आप अंडे को अपने बालों में भी लगा सकते हैं आप अंडे को दही या सरसों के तेल में मिला कर भी अपने बालों पर लगा सकते हैं ऐसा करने से आपके बाल सोफ्ट, मुलायम और शाइनी हो जाते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं कि उबले अंडों का सेवन हमें दिल की बिमारियों से भी बचाता है जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना दरसल अंडे के पीले भाग में अनसेचुरेटिड फैट पाय जाता है जो की हाट के रोग्यों के लिए काफी अच्छा होता है ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें मुझूद अनसेचुरेटिड फैट हमारी धमनियों में बलड शुगर लेवल और कोलेस्टरोल को कम करता है जिससे दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है इसलिए दोस्तों आप अपनी डाइट में उबले अंडों को ज़रूर शामिल करें दोस्तों अगर आप रोज सुबे उटने में आलस मैसूस करते हैं तो उबले अंडों का सेवन आपके लिए बहुत ज़रूरी है जिन लोगों को आँखों का कोई रोग है या जिन बुजूर्गों की आँखों की रोशनी कम हो गई है उन लोगों को हर रोज दो उबले अंडों का सेवन ज़रूर करना चाहिए अंडे में वाइटमिन A होता है जो हमारी आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है दोस्तों प्रेगनेंट लेडिस को घर्बा वस्ता के दुरान हेल्दी चीजों का सेवन करना चाहिए और अंडे हेल्दी चीजों में से एक है इसलिए घर्ब में पल रहे बच्चे के मानसिक और शारीरिक विकास के लिए उबले अंडों का सेवन ज़रूर करें दोस्तों कई लोगों के शरीर में आईरन की कमी हो जाती है जिससे उन्हें सरदर्द, चिरचिड़ापन, बदन दर्द, खून की कमी होने लग जाती है तो यदि आपको ये समस्या है तो ऐसे लोगों को उबले अंडों का सेवन जरूर करना चाहिए अंडे में काफी मात्रा में आईरन होता है जो शरीर में खून की कमी को दूर करता है और शरीर को ताकत देता है तो दोस्तों इन सभी फाइदों का भरपूर लाब उठाने के लिए आप अपनी डाइट में उबले हुए अंडों को ज़रूर शामिल करें तो दोस्तों ये है हमारी आज की खास वीडियो जिसमें हमने आपको बताए उबले हुए अंडे खाने के गजब के ओशद्य और स्वास्ते वर्दक फाइदे उमीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगे दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दे अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेयर हमारे लिए बेहत माइने रखता है और आप लोगों का एक शेयर किसी की जिन्दगी भी संवार सकता है लाइक और कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सबस्क्राइब करना ना भूले कीप शेयरिंग एंड कीप सपोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ थैंक्स पूर वाचिंग